एक बार की बात है एक आदमी आफरिका में गोमने गया होता है तब वो वहां की सफारी में देखता है कि वहां पे हातियों को एक पतली रस्ती से बांदा हुआ होता है और ये देखके वो आदमी अचरज में पढ़ जाता है वो सोचता है कि हाती इतना विशाल का होने के बावजुद भी ये एक पतली रस्ती से बांदा हुआ है ये इसको तोड़ कर भाग क्यों नहीं जाता है यही सवाल वो वहां पे पास में खड़े महावत से पूछता है कि भाई ऐसा क्यों है ये इतना बड़ा हाती है और उसको एक पतली रस्ती से बांदा हुआ है फिर भी ये उसे तोड़ कर भाग नहीं रहा है तब वो महावत उसे कहता है कि हम लोग जब यह रादी बच्वत में छोटे होते हैं तब इन के अंदर उतनी ताकत नहीं होती है और तब हम उनको जो रस्ती से बांदते है बो कई बार व और उसकी वज़ा से दिरे दिरे उनको ये यकीन हो जाता है कि वह ये रस्तिया नहीं तोड़ सकते फिर जब बड़े होते तब वह कभी ये रस्ति तोड़ने का प्रयास नहीं करते ये सुनकर वह आदमी आश्चर में पढ़ जाता है कि इतना ताकतवर जानवर है और अपना बंधन इसलिए नहीं तोड़ पा रहा हैं, उसको अपने आप पर यकीन नहीं है, हाथियों की तरह हम इंसानों में भी ऐसा ही होता है, पहली मिली असफलता के कारण हम मान लेते हैं, कि ये काम हमसे नहीं हो सकता, और अपनी बनाई हुई इस मानसिक जंजिरों में हम जकड़े हुए हम अपना पूरा जीवन ऐसे ही गुजार देते हैं, याद रखिये, सफलता एक जीवन का हिस्सा है, और निरंतर प्रयास करने से ही सफलता मिलती है, यदि आप भी ऐसे किसी बंधन में बंधे हैं, जो आपको अपने सपने सच करने से रोक रहा हैं, तो इसे तोड़ दाल लिए, आप हाथी नहीं इनसान है,